नवस्कार जी हां गमार में तेजी से उच्छाल केसे बढ़ गए तीन गुना ज्यादा बाव और गमार के खरीदार होंगे माला माल यह लगेगा फिर चुना तो हर्याना के सीर्षा नाजमंडी में गमार के वाव यानि कल 11,000 से पार हो गए जब की फड़ोशी राजे हमारे राजस्तान गाजे की बात की जाए तो नोर नाजमंडी में यहां पर भी 12,000 से पार रुपे बट्टु मंडी और आदमपुर मंडी में 13,000 रुपे परती के उ संवरनी तेजी देखी गई की रेट कई जुनौ ज्दा बढ़ गए फिलाल वहयारी गमार भीजने में लगावा और किसान इसे खरीद रहे आलांकि यह तो अमने सुनाई होगा जो वह गमार खरीद दें लेकिन इमन में उल्टा है जो की वह प्यारी से गमार भीजने लगा है और किसान इस गमार को खरीद रहा है आलांकि इससे पीछे लोजिक ये बता रहे हैं कि विडियोसों में इसकी डिमांड भी बढ़ी है कुछ लोग के रहे हैं कि इस बार गमार की फसल कमजोर होने के कारण राजस्तान वे गुजरात में विजाई बहुत कम यहां पर होई है और बार इसने होने के कल सारी बरबाद होगे इसलिए रेट 20,000 पार हो सकते हैं कई लोग का माना है कि इस बार गमार के रेट 2021 की बांती यानि 30-35,000 रुपए क्रोस करेंगे हालांकि इसकी कोई आधिकारिक पुष्टी नहीं है फिलार किसान गमार बेशने में जूटे में ह से निकाल कर उसे बेठ रहे हैं 2011 में गमार का बाव 35,000 रुपए परती क्यूंटल से बिका था इस बार भी जिले में यानि 9 साल पहले 30,000 रुपए परती क्यूंटल बिकने वाला गमार के बाव अब बाजी मार लिए दो दिनों में बाव आसमान चुने लगे और गत दिनों गमार का बाव 9,000 परती क्यूंटल के बार चले के बुद्वार को भी गमार की उपरी बोली 9,180 रुपए क्यूंटल नागोर की मंडिक के राजस्तान में द्रसल गमार का इस्टो कर बेठे विप्यारियों के साथ किसान के लिए मंगलवार में बुद्वार का दिन भाइद म बार बाव बढ़ रहे हैं इससे पहले दोजार हैं बारह में में 35,000 रुपए परती क्यूंटल बिगाता है लेकि इस बार लगातार बाव गिर रहे हैं और पिछले 9 सालों से तीस चार जार रुपए क्यूंटल की दर्स से भीक्रा था लेकिन वह प्यारियों की माने तो इस रात में बार इसने होने के कारण में मुझ के कारण यही है तो यही थी गवान को लेकर बड़ी में खास रिवोर्ड अगर कोई नई जान करी आएगी तो जरूर आपको इस चैनल के माद्यम से गवान के बारे में अपडेट कराते रहेंगे देल्यों